श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिती ले कर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़दा प्रभावित करती है और उसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन इस दिन चंद्रमा थर्ड हाऊस में रहेंगे जो आपके पराक्रम में बड़ुतरी करने वाला है जी हाँ इस समय में आप स्वस्ता रहोगे और मस्ता रहोगे बिमारियों से आप दूर ही रहोगे इस समय में आपकी शरीर की उर्जा भी बहुत ज्यादा रहेगी और आपकी काम करने की गती भी बढ़ेगी इस समय में उन लोगों को सबसे ज्यादा फाइदा होने वाला है जो अपना व्यापार चोटी चोटी यात्रा उन से करते है यानि उन्हें व्यापार करने के लिए छोटी छोटी यात्राय करनी पड़ती है इस समय में यात्राय होने के योग बन रहे हैं खास करके छोटी यात्राय आपको लापकारी सिद्ध होगी दोस्तो इस दिन भाग्य का साथ भी आपको जरूर मिलेगा जी हां भाग्य इस समय में आपके साथ रहेगा चंद्रमा इस दिन नवम भाव को देख रहे हैं चंदरमा की नवम भाव पर दुष्टी होने से दिन आप के लिए भागेशाली रहने वाला है लेकिन चंदरमा पराक्रम छेत्र में गोचर कर रहे है उस वज़े से आपको लगन से काम करना पड़ेगा और मेहनत भी कापी करनी पड़ सकती है व्यापारियों को इस समय में निवेश करने से लाब होने वाला है व्यापारियों के लिए निवेश करने के लिए ये समय बहुत बढ़िया रहेगा निवेश कर सकते है इस समय में निवेश करने से अच्छा लाब होने की संभावना रहेगी इस समय में आप धार्मी कृत्ति के नजर आओगे धर्मकर्म के काम में आपकी रुची बढ़ेगी आपके घर में भी कोई धार्मी कार्य संपन होने की संभावना है अगर आप विदे उनके साथ कोई अनबंधी तो वो तो पूरी तरे से समाप्त हो जाएगी और आपके रिष्टे और अच्छे वनेंगे एक दुसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा भाई बहन एक दुसरे को सपोर्ट करते हुए नजर आएगे एक दुसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा अगर बात करते हैं, विद्यारतियों की बात करते हैं, तो इस समय में students को इस दिन खास ध्यान रखना होगा, इस समय में आप भाग्य के भरोसे बिलकुल भी ना बैठे, जी हाँ भाग्य के भरोसे बैठने से कुछ नहीं मिलने वाला, इस समय में students जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतने अच्छे रिजल्ट्स ला पाएगे जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा स्टूडन्स के लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा स्टूडन्स को इस समय में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं करना चाहिए जिस तरह से सारी चीजे चल रही है उसी तरह से चले तो ज्यादा अच्छा रहेगा अगर पर्सनल लाइप की बात करते है लव लाइप की बात करते है तो ये समय लव लाइप के लिए भी बेहतरीन है गूमने फिरने के लिए लाइप को एंजॉई करने के लिए समय का अच्छा उपयोग करे इस समय में नए रिष्टे बन सकते है और पहले से बने हुए रिष्टे और मजबुत बनेंगे जो लोग अविवाहित है उन्हें भी अच्छे रिष्टे आने की इस समय में समभावना रहेगी समय का अच्छा उपयोग जरूर करे इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परियनाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्य रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बात एवीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे ज़रूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ-साथ भा एसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दर असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावि एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी आपको बताने जा रहा हूँ अगर आप कही बहार से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपपल हमारे जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चप दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हां जो ची चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा negative effect डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी area है वो पूरी तरे से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें, पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्यूंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीज़े कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हां वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बुरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जाब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साफ सूतरा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साफ सपाई जरूर करे जी हाँ वैसे तो एक हपते में साफ सपाई करनी ही चाहिए लेकिन ना हो सके तो एक महिने में तो आपको घर पूरी तरे से साफ करना चाहिए और मकडी के जालों को खास करके अपने घर में बिलकुल भी पना ना दे दोस्तो मुख्यद्वार भी हमेशा साफ सूतरा रखे मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्त्रोथ भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हां इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना ये गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवा झाल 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 झाल